तो आज मैं दिखाता हूँ आपको इस प्रोडक्ट को आप ऐसा कैसे शूट कर सकते हैं। हाय हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल Grapix Monk में। मैं हूं संजय सक्सेना और आज हम करेंगे दूसरी एक प्रोडक्ट की फ़ोटो शूट। इस शूट में मैं multiple exposure का यूज़ करूंगा और light painting भी यूज़ करूंगा और एक बैकलाइट टेक्निक भी यूज़ करूंगा, जिससे कि हमारा जो प्रोडक्ट है आज का उसका एक बहुत ही बढ़िया लुक आए। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे मैंने उस प्रोडक्ट का शूट किया। तो सबसे पहले आपको चाहिए इस तरीका का कोई प्रोडक्ट और एक ब्लैक बैकड्रॉप। मैंने दो चार्ट पेपर को लिया और उससे बैकड्रॉप बना लिया है। और आपको चाहिए दो लाइट्स। मेरे पास है गोडॉक्स का ए डी फोर हंड्रेड और दूसरी लाइट है गोडॉक्स का we one. मैं इन दोनों लाइट को रिमोटली यूज़ करूँगा। मैंने क्लैंप यूज़ करके बैकड्रॉप को ऐसे लटका दिया है। और आपको अपने लाइट में डिफ्यूज़न के लिए एक सॉफ्ट बॉक्स लगाना है। मैं यूज़ कर रहा हूँ गोडॉक्स का यह स्ट्रिप बॉक्स। इस तरह की फोटोग्राफी के लिए आपको स्ट्रिप बॉक्स या रेक्टेंगुलर शेप का कोई डिफ्यूज़र चाहिए। आपको इस तरीके का डिफ्यूज़न मटेरियल अपने सॉफ्ट बॉक्स के आगे लगाना पड़ेगा ताकि और भी ज़्यादा डिफ्यूज हो लाइट। तो दोनों सॉफ्ट बॉक्स के आगे हमने डिफ्यूज़न मटेरियल लगा लिया है। देखिए बहुत ही कम दाम में आपको ये डिफ्यूज़न मटेरियल मार्केट में मिल जाएगा। अब आपको चाहिए एक स्टैंड जिसमें कि आप अपना प्रोडक्ट को रख सकें। ये मेरा खुद का ही बनाया हुआ है। मैंने एक प्लाईवुड को काट के इस टाइप का शेप दिया। आप भी प्लाईवुड को काट के इस तरीके का एक कुछ बना सकते हैं। इस तरीके से आपको इस प्रोडक्ट को प्लेस कर देना है। हमें बैकड्रॉप ब्लैक रखना है क्योंकि हम लाइट को पूरी तरह से कंट्रोल करना चाहते हैं। अब हमें प्लेस करना है अपना कैमरा ट्राइपॉड में। हम अपना फोकसिंग को मैनुअल में स्विच करेंगे। लाइट को ऑन करते हैं। हम अब दूसरा लाइट भी ऑन कर लेते हैं। लाइट का आउटपुट फुल रखते हैं क्योंकि इसको हम लोग डिफ्यूज़ करने वाले हैं। हम लोग अपना फोकस सेट कर लेते हैं। तो अब हम फर्स्ट पहला शॉट लेते हैं जो कि होगा हम लोगों का लेबल के लिए शॉट। हमें शॉट कुछ ऐसा मिला। तो अब नेक्स्ट शॉट हमें चाहिए बॉटल के पीछे से उसका लिक्विड का। अब हम ऐड करेंगे अपने we one पे एक ग्रिड ऐसा और एक बार्न डोर इस टाइप का। ये गोडॉक्स की एक्सेसरी है, आप इसको ले सकते हैं मार्केट से, आपको ये मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। हमें इस ग्रिड को ऐसे क्लोज कर देना है ताकि मिनिमम से मिनिमम लाइट बाहर जाए, क्योंकि हम लोग को लाइट को डायरेक्शन देना है। मैं अभी ये फ़ोन से light painting करूँगा और उसके लिए मुझे एक ऐप चाहिए। आ, मैं फ्लैश लाइट नाम का एक ऐप यूज़ कर रहा हूँ और इसमें मैंने कलर सेट कर दिया है ऑरेंज, और इसको लेके मैं बैक से light painting करूँगा जो कि बाद में कंपोजिट कर दूंगा। अपने कैमरे को लॉन्ग एक्सपोजर के लिए सेट कर लीजिए। मैंने चार सेकंड का शटर स्पीड रखा है। आपको धीरे से लाइट ऐसे पेंटिंग करनी है इस टाइप से। तो ये हमें मिल गया हमारा फाइनल शॉट। अब सारे फोटोज़ को लेके कंप्यूटर में कंपोजिट करते हैं।
Well well, आशा करता हूँ कि आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा। इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिएगा इस चैनल से। मैं फिर से आऊँगा इसी तरह की और भी वीडियो को लेके। तब तक के लिए Sanjay Saxena signing off, bye and take care.